आज सेकेंड सब्जेक्ट हिंदी टोपिक है आज अपना हैलो चुन्हूं हैलो चुन्हूं लेसन हमने पहले पढ़ दिया था आज हम इसके कुशन असर करेंगे फर्स्ट कुशन इस गोलू किनके प्रिवार का स्विस्थ था हाथियों के गोलू की उमर कितनी थी 11 दिन बच्चे के समय हाथि का बजन कितना होता है 105 किलोग्राम हाथियों के मुँँ में कितने दांत होती है 26 नेक्स्ट विटा हाथि के बच्चे ने अपना नाम गोलू बताया चुन्मून ने गोलू को चिडिया घर में देखा देखने में गोलू चुन्मून से बड़ा दिखता था गोलू की मा की उमर 48 साल थी चुन्मून की मा ने उसे जगाए नेक्स्ट अपना बिटे कोशना असर चुन्मून गोलू से कहा मिला था चुन्मून गोलू से चिडिया घर में मिला था चुनमुन और गोलु की उमर कितनी थी? चुनमुन की उमर 7 वर्ष और गोलु की उमर कितनी थी? 11 महीनी हाथी के आयू कितनी होती है और उसका वजन कितने किलोग्राम तक हो सकता है तो अपना अंसर रहेगा हाथी के आयू 50-70 वर्ष तक हो सकती है और उसका वजन कितना हो सकता है 5000 किलोग्राम तक भी हो सकता है हाथियों और उसके प्रिवार के लोग कैसे होते हैं? हाथियों और उसके प्रिवार के लोग बहुत बुद्धिमान होते हैं और ये सबी सबी के साथ अच्छा विवार करते हैं हाथियों के समू का नेतरतब कौन करता है? हाथियों के समू का नेतरतब मा करते हैं I hope आपको समझाएबाद, thank you very much.